नमस्कार दोस्तों, मैं Om Prakash Goswami education to all YouTube channel में आपका हार्दिक स्वागत है। इस वीडियो में हम छोटा मेरा खेत कविता की बात करेंगे, जिसके कवि उमाशंकर जोशी जी हैं। कवि ने यह कविता गुजराती भाषा में लिखी थी, जिसका हिंदी अनुवाद रघुवीर चौधरी और भोला भाई पटेल जी द्वारा किया गया है। इस वीडियो में हम कवि परिचय, कविता का सार यानी समरी, कविता की सरल व्याख्या और कविता के काव्य सौंदर्य की बात करेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं कवि परिचय की। कवि उमाशंकर जोशी जी का जन्म सन 1911 गुजरात में हुआ था। इनकी प्रमुख रचनाएं हैं विश्व शांति, गंगोत्री, निशीथ, प्राचीना, आतिथ्य, वसंत वर्षा, महाप्रस्थान, अभिज्ञा, ये सब इनके एकांकी हैं। सापना भारा शहीद इनकी कहानी है। श्रावणी मेड़ो विसामो इनके द्वारा लिखे गए उपन्यास हैं। पार काजण्या इनके द्वारा लिखा गया निबंध है। संस्कृति पत्रिका का संपादन किया गया और इन्होंने कालिदास के अभिज्ञान शाकुंतलम एवं भवभूति के उत्तर रामचरित का गुजराती में अनुवाद किया। सन 1988 को ये भगवान के प्यारे हो गए, यानी इनका निधन हो गया। इन्होंने गुजराती कविता को प्रकृति से जोड़ा, आम जिंदगी के अनुभव से परिचित कराया और नई शैली दी। गुजराती साहित्य में निबंधकार के रूप में लोकप्रिय माने जाते हैं। कविता का सार, छोटा मेरा खेत कविता की समरी। प्रस्तुत कविता में कवि ने रूपक के माध्यम से कवि कर्म को कृषि कर्म यानी खेती के समान बताया है। किसान अपने खेत में बीज बोता है, वह बीज अंकुरित होकर पौधा बनता है तथा पकने पर उससे फल मिलता है, जिससे लोगों का पेट भरता है। इसी तरह कवि ने कागज को अपना खेत माना है। इस खेत में भावों की आंधी से कोई बीज बोया जाता है, फिर वह कल्पना के सहारे विकसित होता है। शब्दों के अंकुर निकलते ही रचना स्वरूप ग्रहण करने लगती है तथा इससे अलौकिक रस उत्पन्न होता है। यह रस अनंत काल तक पाठकों को आनंद प्रदान करता है। कवि ने कवि कर्म को कृषि कर्म से श्रेष्ठ बताया है, क्योंकि कृषि कर्म का उत्पाद यानी अनाज निश्चित समय तक रस देता है, परंतु कवि कर्म का उत्पाद यानी कविता अनंत काल तक रस यानी आनंद प्रदान करती है।
अब बात करते हैं कविता की। छोटा मेरा खेत। छोटा मेरा खेत चौकोना, कागज का एक पन्ना, कोई अंधड़, अंधड़ यानी आंधी, भावनात्मक आंधी, कोई अंधड़ कहीं से, अंधड़ कहीं से आया, क्षण का बीज वहाँ बोया गया, कल्पना के रसायनों को पी, बीज गल गया निःशेष, शब्द के अंकुर फूटे, पल्लव पुष्पों से नमित हुआ विशेष। कवि कहता है कि उसे कागज का पन्ना एक चौकोर खेत की तरह लगता है। कवि के मन में कोई भावनात्मक आवेग रूपी आंधी उमड़ी और वह उसके खेत में भाव या विचार रूपी बीज बोकर चली गई। यह भाव एवं विचार रूपी बीज कल्पना के सभी सहायक पदार्थों को पी गया, जिससे कवि का अहंकार यानी घमंड समाप्त हो गया। जब कवि का घमंड समाप्त हो गया तब निर्मल मन से सर्वजन हिताय यानी लोक कल्याणकारी रचना का उदय हुआ और शब्द रूपी अंकुर फूटने लगे तथा रचना का संपूर्ण रूप ले लिया। इसी तरह खेती में भी बीज विकसित होकर पौधे का रूप धारण कर पत्तों एवं पुष्पों से लदकर झुक जाता है। आगे देखिए कविता, छोटा मेरा खेत। झूमने लगे फल रस अलौकिक, अमृत धाराएं फूटती, रोपाई क्षण की कटाई अनंतता की, लुटते रहने से जरा भी कम नहीं होती, लुटते रहने से जरा भी नहीं कम होती, रस का अक्षय पात्र सदा का, छोटा मेरा खेत चौकोना। जब पन्ने रूपी खेत में कविता रूपी फल झूमने लगता है तब उससे अलौकिक रस यानी आनंद की धाराएं फूटने लगती हैं, जो अमृत के समान आनंददायी एवं हितकर होती हैं। क्षण विशेष यानी सही समय पर रची गई रचना का फल यानी आनंद अनंत काल तक पाठकों को मिलता रहता है, जो कभी समाप्त यानी कम नहीं होता है। रस का अक्षय पात्र, रस का अक्षय पात्र यानी कविता का आनंद, उसमें निहित मानवीय मूल्य, उससे प्राप्त प्रेरणा, संदेश कभी कम नहीं होता है। कविता हमेशा हमेश समाज की, कविता हमेशा हमेश समाज को अच्छाई और सच्चाई का संदेश देती रहती है। कालजयी उत्तम साहित्य कभी चुकता नहीं है, चाहे वह श्रीमद् भगवद गीता हो या रामायण हो या महाभारत हो या अन्य कोई भी उत्तम साहित्य हो, कालजयी उत्तम साहित्य कभी चुकता नहीं है। अब बात करते हैं दोस्तों कविता की काव्य सौंदर्य की। छोटा मेरा खेत कविता के काव्य सौंदर्य की।
इसमें भाव सौंदर्य और शिल्प सौंदर्य ये दो चीज़ बताई जाती हैं। भाव सौंदर्य में कविता का भावार्थ और शिल्प सौंदर्य में भाषा सौंदर्य संबंधी बातें बताई जाती हैं। तो सबसे पहले भाव सौंदर्य देखिए। कवि ने कवि कर्म को कृषि कर्म से यानी खेती से श्रेष्ठ बताया है, क्योंकि किसान द्वारा उत्पन्न किया गया अनाज एक समय आने पर समाप्त हो जाता है, लेकिन कविता कभी समाप्त नहीं होती है। वह अनंत काल तक समाज को, पाठकों को आनंद प्रदान करती है। कवि ने कविता को रस का अक्षय पात्र बताया है, क्योंकि कविता का आनंद कभी समाप्त नहीं होता है, कविता कभी चुकती नहीं है। कविता अनंत काल तक आनंद प्रदान करती है, मानवीय मूल्यों का प्रचार प्रसार करती है, उत्तम साहित्य कालजयी होता है। शिल्प सौंदर्य कविता का सहज सरल खड़ी बोली हिंदी का प्रयोग हुआ है, तत्सम शब्दों की प्रधानता है, प्रतीकात्मक शैली का सुंदर प्रयोग हुआ है, मुक्तक छंद में कविता लिखी गई है, पल्लव पुष्प एवं गल गया में अनुप्रास अलंकार का प्रयोग हुआ है, रूपक अलंकार का प्रयोग किया गया कविता में, दृश्य बिंब का सुंदर उदाहरण है। तो यह थी दोस्तों छोटा मेरा खेत कविता। बहुत बहुत धन्यवाद, हार्दिक शुभकामनाएं, all the best, good luck, जय हिंद।